लेकिन जो मणिपुर में हुआ उसको देख के रूह कांप जाती है। अरे मैं तो कहता हूं पूरे पुरुष समाज के ऊपर लानत है। अरे मुख्यमंत्री साहब, अगर ये आपकी बेटियां होती तो भी आप क्या यही कहते? अरे ये तो एक दो वाकया है जो आप देख रहे हैं, ये तो सैकड़ों वाक्य हो चुके हैं। अरे ऐसे मर्द मुख्यमंत्री को डूब के मर जाना। द्रौपदी के सिर्फ कपड़े उतारे गए थे, द्रौपदी को निर्वस्त्र नहीं किया गया था, बराना नहीं किया गया था। तो इतना बड़ा युद्ध हुआ, भगवान कृष्ण आए।
दोस्तों, आप हैं Real Express के साथ और हमारे साथ मौजूद हैं वसीम अहमद ग़ाज़ी, जिनके साथ हम चर्चा करेंगे देश में घट रही घटनाओं पर और राजनीतिक घटनाओं पर स्पेशली। जी सर, मणिपुर में जो हिंसा हुई है, कहा जा रहा है कि एक समुदाय को लेकर बीजेपी सरकार ने एक नरम रुख रखा है जिससे हिंसा को ज्यादा बढ़ावा मिला है। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे और आप मणिपुर हिंसा पर किस तरह से अपनी राय रखेंगे?
मैं पहली बात तो आपको एक शेर में ये सारी बातें बता देना चाहता हूं। तुम अपनी तबाही को एक हादसा न समझो, तुम अपनी तबाही को एक हादसा न समझो, इस कत्ल की साजिश का सदियों से बनी होगी, इस कत्ल की साजिश सदियों से बनी होगी। आज हिंदुस्तान के तमाम लोग, तमाम सियासी पार्टियां, तमाम महिलाएं दुखी हैं, बेहद परेशान हैं। मैं जब से पैदा हुआ हूं, होश संभाला है, मैंने बहुत फसादात कवर किए। मैं हिंदुस्तान के जहां पर भी फसादात होते थे हम जाते थे, हम उस वक्त एक अखबार भी निकालते थे। हमने बड़े-बड़े ज़ालिमाना फसाद देखे हैं, लेकिन जो मणिपुर में हुआ उसको देख के रूह कांप जाती है। मैं समझता हूं कि शैतान भी कांप जाता होगा, क्योंकि ये इस तरह का वाकया कभी हिंदुस्तान की तारीख में नहीं हुआ कि तीन हमारी जवान बच्चियों के को बराना किया गया, उनके वस्त्र हटा के उनको निरस्त कर दिया गया और उनको सड़कों पे घुमाया गया, उनको खेतों में घुमाया गया। अरे मैं तो कहता हूं पूरे पुरुष समाज के ऊपर लानत है, सारे पुरुषों को मणिपुर के डूब के मर जाना चाहिए। अरे मुख्यमंत्री साहब, अगर ये आपकी बेटियां होती तो भी आप क्या यही कहते? अरे ये तो एक दो वाकया है जो आप देख रहे हैं, ये तो सैकड़ों वाक्य हो चुके हैं। अरे ऐसे मर्द मुख्यमंत्री को डूब के मर जाना चाहिए। दूसरी बात, ये कोई अचानक नहीं हुआ है, इसकी साजिश बनाई गई है। पहले रिजर्वेशन लाया गया, फिर मैती समाज को रिजर्वेशन दिया गया, उसकी प्लानिंग बनाई गई। देखिए, हिंदुस्तान में कोई भी फसाद थोड़ी देर के लिए तो मैं समझता हूं कि हो सकता है, एक घंटे, दो घंटे, ज़्यादा से ज़्यादा दस घंटे, लेकिन उसके बाद अगर वो फसाद, अगर वो राइट्स, अगर वो झगड़े बढ़ते हैं तो इसका मतलब उसमें डीएम, उसमें एसएसपी, उसमें पुलिस और वहाँ के लोकल तमाम अथॉरिटी उसकी जिम्मेदार हैं, बल्कि वो शामिल भी हैं। इसलिए जो मणिपुर के बारे में इतना बोला जा चुका है, मैं तो सिर्फ मुख्यमंत्री साहब आपसे एक बात कहूंगा, जब द्रौपदी का तो सिर्फ चरण, द्रौपदी के सिर्फ कपड़े उतारे गए थे, द्रौपदी को निर्वस्त्र नहीं किया गया था, बराना नहीं किया गया था, तो इतना बड़ा युद्ध हुआ, भगवान कृष्ण आए। आपको बता दूं, ये जो महाभारत हुआ था, ये सिर्फ एक खवातीन, एक खातून की जो बेइज्जती की गई उसके लिए हुआ था। और जो सबसे बड़ी जो, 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 जो रावण का वध हुआ, वो भी एक खातून की, हमारी माँ सीता की के साथ जो, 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 जो रावण था उसने जिस तरीके का दुस्साहस किया, वो भी उसकी सजा मिली थी। तो मैं मौजूदा लोगों को बता देता हूं, इंसाफ कायम होगा। अगर एक नारी के ऊपर इतना बड़ा जुल्म हो गया तो आपको मैं सबको एक वार्निंग देना चाहता हूं कि ये अब सबको झेलना पड़ेगा, इसका खमियाजा सबको भुगतना पड़ेगा, इसका जो अजाब आएगा वो पूरे लोगों को भुगतना पड़ेगा।
जैसे कल आ, कल रात से संसद भवन के बाहर सांसद सारे धरना दे रहे हैं और संजय सिंह को बर्खास्त कर दिया गया है, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, वो जो संजय सिंह को बर्खास्त किया गया है पूरे सेशन के लिए, ये भी मणिपुर का एक हिस्सा है। क्योंकि मैंने जब कहा कि जब साजिश की गई है, इतना बड़ा जो वहाँ पे खून खराबा मणिपुर में हो रहा है, ख़ास तौर से ख़वातीन के साथ जो हो रहा है, वो चूँकि अब सेशन चल रहा है और संजय सिंह जो हैं एक बहुत ही बेहतरीन जो है वो स्पीच देने वाले जो हैं लीडर हैं और हमारे यूपी सुल्तानपुर के हैं इत्तेफाक से, मैं उनको पर्सनली भी जानता हूँ। तो संजय सिंह ने ये मुद्दा जो उठाया है उसमें वो ये चाहते हैं कि भाई प्रधानमंत्री की मौजूदगी में इस पे बहस हो जाए। तो ये बहस पार्लियामेंट में भी नहीं होगी, ये बहस सड़कों पे भी नहीं हो रही है। बाकी गोदी मीडिया है वो तो जब मणिपुर की बहस करिए तो वो राजस्थान की बात शुरू कर देते हैं, वो बंगाल की बात शुरू कर देते हैं, वो छत्तीसगढ़ की बात शुरू कर देते हैं। गोदी मीडिया तो इसको बिल्कुल ही दिखाई नहीं रहा है, और बल्कि वो तो सवाल उन लोगों से पूछ रहा है, विपक्ष से पूछ रहा है कि साहब ये बंगाल में क्या हो रहा है, ये राजस्थान में। तो इसलिए संजय सिंह एक बहुत ही संजीदा लीडर हैं, उन्होंने ये मुद्दा उठाया था और ये भी मणिपुर से जुड़ा हुआ सवाल है कि उनको इस पर बहस करनी है। प्रधानमंत्री को चाहिए हमारे प्रधानमंत्री सबके प्रधानमंत्री हैं, उन बच्चियों के भी प्रधानमंत्री हैं, और मणिपुर में आपको चुना गया है, आपकी डबल इंजन की सरकार है, तो संजय सिंह को भी निकालना उस साजिश का मणिपुर को एक्सपोजर ना हो, वो उसका हिस्सा है। लेकिन पूरी दुनिया, पूरा हिंदुस्तान, पूरे हिंदुस्तान की एक एक खातून इसको जान चुकी हैं और इस पे वो अपना रिएक्शन देंगी।
सर, आपने मीडिया की बात की तो मीडिया जिस तरह पीएम मोदी का माउस माउथ पीस बना हुआ है और मुसलमानों के खिलाफ लगातार नफरत को बढ़ा रहा है, तो इस पर क्या काउंटर पॉइंट होना चाहिए मुसलमानी नेताओं का खासकर?
नहीं नहीं, देखिए, हम कोई भी चीज़ को हिंदू मुस्लिम से नहीं जोड़ेंगे। ऐसा है कि ये जो मीडिया है ये तो सबकी बारी है, एक एक बारी से एक एक लोगों को जो है ये जलील करता है। पहले ये मुसलमानों को करते थे, अब मणिपुर में तो वो, वो लेडीज मुस्लिम नहीं है, उनको जलील किया जा रहा है। अब जो हमारी पहलवान, जो हमारी रेसलर बच्चियां जंतर मंतर पे बैठी, उनके साथ तो उन्होंने वो सलूक किया जो मुसलमानों के साथ भी सलूक नहीं किया। वो भी हरियाणा की जाट, उसमें कुछ लड़कियां जाट समाज की भी थी, जिनके यहाँ तो जो है वो बच्ची की अगर जरा भी बेइज्जती कर दी जाए तो उस पर तलवारें निकल आती थी। तो ये जो ऐसा मत कहिए हिंदू मुस्लिम मामला नहीं है, ये अहंकार है, ये तकब्बुर है सत्ता का। और मीडिया को पे ये पाबंदी है कि आप सिर्फ विपक्ष को दिखाओ, आप उनकी बुराइयों को दिखाओ और आप जो है वो हिंदू मुस्लिम करो। लेकिन हिंदू मुस्लिम इतना नहीं है, क्योंकि जुल्म जब होता है, जालिम जो होता है वो सब पे जुल्म करता है, वो हिंदुओं पे भी करेगा, वो खवातीन पे भी करेगा, और आप रात दिन देख रहे हैं। तो इसलिए ये जो गोदी मीडिया है, इसको आडवाणी जी ने एक बार कहा था कि मैंने तो मीडिया को कहा था कि झुक जाओ, ये तो लेट गए। लेटने को तो मोदी जी ने भी नहीं कहा था कि ये रात दिन जो है, अरे भाई मैं गोदी मीडिया से पूछना चाहता हूं, आपकी भी बहन होंगी, आपकी भी बेटियां होंगी, ये भी बड़ी होंगी। अगर हिंदुस्तान में इस वक्त इस मुद्दे को उठा के इसके हमेशा के लिए इसका फन नहीं कुचल दिया गया तो इसकी आग हिंदुस्तान की तमाम बच्चियों तक आ सकती है।
सर, यूएपीए के तहत पत्रकारों और एक्टिविस्ट की आवाजों को दबाया जा रहा है, तो यूएपीए पे आप क्या कहेंगे? या इस तरह के कानून जो है।
देखिए देखिए, इस तरह के कानूनों के बारे में सुप्रीम कोर्ट भी कह चुका है, हाई कोर्ट भी कह चुका है, और जब ये इस तरह की धाराएं लगा दी लगाई जाती हैं तो वो बेचारे वो परिवार बर्बाद हो जाते हैं जिनके लोग जो हैं अंदर जाते हैं, लेकिन बाद में सब कोर्ट से बरी होते हैं। ये एक्चुअली अंग्रेज़ों की मानसिकता थी हिंदुस्तानियों को दबाने के लिए, उनको जो राइट टू स्पीक था, राइट टू प्रीच था, जो आज़ादी की जंग चल रही थी, इस तरह के कवानीन उनके लिए अंग्रेज़ों ने बनाए थे। अब दुनिया बहुत एडवांस हो गई। अगर आप यूएपीए इसमें पड़े रहेंगे, अगर आप इस तरीके के कवानीन में पड़े रहेंगे तो चाइना से हम आज आगे आबादी में निकल गए हैं। ऑक्सीजन नहीं है, पानी नहीं है, बिजली नहीं है, कारोबार नहीं है लोगों के पास, नौकरियाँ नहीं हैं, लोग दुखी हैं, किसान परेशान हैं, महिलाएँ जो हैं वो जनाब आपको मैं क्या बताऊँ, चूँकि आप भी महिलाएं हैं, महिलाओं को अपना पेट पालने के लिए, अपने बच्चों का पेट पालने के लिए इस समाज में क्या-क्या करना पड़ता है। तो अगर हम लोग मिलके इस मुल्क से इस तरह के कानून को हटा के अगर हम इस अपने मुल्क को आगे नहीं बढ़ाएंगे और तो हम बहुत पीछे चले जाएंगे, हम बांग्लादेश से भी पीछे चले जाएंगे, चाइना से तो हम 20 साल पीछे पहले ही चले गए हैं। तो इस तरह के कानून की कोई लोकतंत्र में हैसियत नहीं है और जो नई गवर्नमेंट आएगी वो इस पर विचार करेगी। और ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी सिर्फ नहीं है इस तरह के कवानीन हटाने के लिए, बल्कि जो अपोजिशन है, अपोजिशन को चाहिए कि वो सड़कों पर भी, वो पार्लियामेंट में भी, वो अपने अपने हलकों में, अपने अपने क्षेत्र में ऐसे कवानीन की मुखालफत करें, उसमें बैनर और पोस्टर लगाएं। क्योंकि मैं और आप क्या कर सकते हैं, वो तो हम तो आप एक चैनलों पे बोल सकते हैं, लेकिन जो विपक्ष में लोग हैं, एमपी हैं, एमएलए हैं, उनके पास पूरा सिस्टम बना हुआ है, तो वो इसकी मुखालफत करें।
हमारे इन सवालों पर बेबाकी से अपनी बात रखते हुए वसीम साहब ने बहुत अच्छी तरह से अपनी बात रखी। अच्छा, इन बेबाकी वाले सवालों पर आपकी क्या राय है और इन जवाबों पर भी आपकी क्या राय है, हमें, हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें और जुड़े रहें Real Express के साथ।